हेलो बच्चों, नमस्कार। तो आज बच्चों हम अपना फिफ्थ चैप्टर का असाइनमेंट सॉल्व करने जा रहे हैं, ठीक है। मैं उनको आपको पीडीएफ के थ्रू आपको ये प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्लास में, यानी ये समझ के चलो कि इस क्लास में लगभग ये आधा खत्म हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्लास में इसको हम सॉल्व करेंगे। चलिए, जैसे अब अगर इसको सॉल्व किया जाए, हाँ जी, तो अगर मैं असाइनमेंट के हिसाब से पहला क्वेश्चन देखूं तो लिखा हुआ है, देखो मैं पढ़ रहा हूं फिर आपको बताऊंगा। लिखा हुआ है atoms of eight element A B C D E F G H, A B C D E F G H, ठीक है, ये आठ एलिमेंट दिए हुए हैं। कह रहा है have the same number of electronic shell, यानी कि इनके इलेक्ट्रॉनिक सेल सेम है, यानी कि सेम पीरियड के हैं ये, यानी क्या है, सेम पीरियड के हैं, ठीक है। अच्छा, but different number of element on their outermost shell, मतलब लेकिन इनके आउटर मोस्ट सेल में अलग अलग इलेक्ट्रॉन्स हैं, अलग अलग वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, ठीक है जी। It has was it was formed that element A and G combine to form an ionic compound, यानी ए और जी जब मिलते हैं तो आयनिक कंपाउंड बनाते हैं, ठीक है जी, ठीक है। Compound is added to small amount to almost all the vegetable dishes during the cooking, मतलब खाना बनाते समय इसका जो ए और जी का जो कंपाउंड है वो डाला जाता है। तो ठीक है जी, हमें पता चल गया नमक है ये। इसका मतलब जब नमक है तो नमक क्या होता है भाई, सोड किससे मिलके बनता है, सोडियम और क्लोरीन से। और सोडियम क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन को खोलेंगे तो जैसे अगर सोडियम को खोलते हैं, मान लो सोडियम के ग्यारह होते हैं तो दो आठ एक, और क्लोरीन को भी खोलते हैं तो सत्रह होते हैं, दो आठ सात। इसका मतलब ये है कि तीसरे पीरियड के हैं ये। कौन से पीरियड के हैं, तीसरे पीरियड के, ठीक है। अब कह रहा है A and B are basic, A और बी बेसिक नेचर के हैं, इसका मतलब जरूर मेटल होंगे ये। अब कह रहा है E and F are acidic, E और एफ एसिडिक है, इसका मतलब जरूर ये भाई नॉन मेटल होंगे। अच्छा, अब कह रहा है, कह रहा the oxide of D almost neutral, D का ऑक्साइड क्या है, न्यूट्रल है, ठीक है। कह रहा based on the above information, इस इंफॉर्मेशन के आधार पे बताओ कि पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं, इसका क्या क्या जवाब हो सकता है। तो भाई देखो, इतना तो मुझे पता चल गया है कि ये सोडियम की लाइन वाले हैं। तो चलो हम ना अपने अपने सुविधा के लिए ये लिख लेते हैं कि मान लेते हैं ए सोडियम है, ठीक है, ये मैग्नीशियम है, ये एल्यूमिनियम है, ठीक है, और ये सिलिकॉन है, ये फॉस्फोरस है, और ये कौन है, सल्फर है, ये क्लोरीन है, और ये आर्गन है। ये मान के चल रहे हैं हम, ये लेट यानी कि हमने अपनी तरफ से ये इस तरीके का लेट किया, इसको लिखने की जरूरत नहीं है और ना ही एग्जाम में लिखना, ये अपनी तरफ अपने सुविधा के लिए किया हमने बस। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पूछता है हमसे, टू विच ग्रुप और पीरियड इज दिस। हाँ भाई, तो अगर मैं पीरियड की बात करूं तो इसका पीरियड कौन सा भाई, period is third, period is third. आवर्त, आवर्त कौन सा है, तीसरा, ठीक है, तीसरा। और अगर ग्रुप की बात की जाए तो ग्रुप तो भैया एक से लेके पूरे अठारह तक है, समूह एक से लेके अठारह तक है। क्वेश्चन नंबर दो, what would be the nature of compound combination of the element B and F. भाई बी और एफ का क्या एलिमेंट का बनेगा। हाँ जी, तो भाई मुझे जब पता है ये पहले का, ये दूसरे का, ये तीसरे का, ठीक है, सही तीसरे का नहीं, ये तेरहवें का, ठीक है, तेरहवें का, और ये चौदहवें का, ये पंद्रहवें का, ये सोलहवें का, ये सत्रहवें का, ये अठारहवें का, भाई ये तो मुझे पता चल ही गया है, ठीक है। तो भाई इससे पता चल गया बी और इसका, तो भाई बी में क्या आएगा, प्लस टू, क्योंकि दूसरे पीरियड से है। सल्फर आपको पता ही है, यानी एफ कितना आएगा, माइनस टू, जब सेम कट गया वन वन बचा, एक इसके नीचे एक इसके नीचे, तो बनेगा बी एफ, ठीक है। Third, third, which of the two these elements could definite be metal. कौन कौन से इसमें डेफिनेट मेटल है, तो ए और बी मेटल है, ए एंड बी। फोर्थ, पाँच नंबर का आया था क्वेश्चन, देख लो। Which one of the eight element is most likely to the gaseous state, ठीक है, एट रूम टेम्परेचर। तो गैस स्टेट में कौन है, आर्गन। कौन है, आर्गन, यानी कि एच। इतना सा लिखना है बस। अब कह रहा है if the number of element of the outermost shell C, C के आउटर मोस्ट सेल में थ्री है और जी के आउटर मोस्ट सेल में सात है, ऐसा बोला उसने, तो बताओ इनका कंपाउंड क्या बनेगा। अरे भाई जी अगर सी में थ्री है आउटर मोस्ट में तो प्लस का थ्री, जी में सात है तो माइनस का वन, एक इसके नीचे तीन इसके नीचे, क्या बनेगा सी जी थ्री, क्या बनेगा सी जी थ्री, ये बनेगा बच्चों, ठीक है। चलो कर लो इसको फटाफट। ये है पाँच नंबर का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ठीक है। इसके बाद देखो, चलो ये नोट कर लिया। इसके बाद देखो question number second, question number second, सारे पांच पांच नंबर के क्वेश्चन है ये। Write the name of symbol of two most reactive metal belonging to group first, हाँ जी, और द पीरियोडिक टेबल। हाँ भाई, तो ग्रुप फर्स्ट में से कौन आता है भाई पहले, भाई अब बताओ, सोडियम एंड पोटेशियम, ठीक है, पता ही है, मोस्ट रिएक्टिव मेटल है। अगला, explain by drawing electronic structure how one of और two metals react with the halogen Which name is the, uh, which name is the bond formed between these element known and the class of compound. हाँ भाई आपको पता ही है भाई, हेलोजन के साथ जो बनता है वो आयनिक कंपाउंड बनता है, आयनिक यौगिक बनता है। और इसका इलेक्ट्रॉनिक, अ, स्ट्रक्चर दिखाना है तो कैसे होगा भाई, जैसे अगर आप मान लो सोडियम को लेते हो तो ये हो गया, और किसी हेलोजन को लेते हो तो आपको पता है इसके लास्ट में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक इसको ट्रांसफर हो जाएगा तो Na के ऊपर प्लस आ जाएगा, Cl के ऊपर माइनस आ जाएगा और ये बन जाएगा NaCl। ठीक है, ठीक है। अब कह रहा है कि इनकी चार फिजिकल प्रॉपर्टीज बताओ, ठीक है, इनकी चार फिजिकल प्रॉपर्टीज बताओ। तो हाँ भाई क्या होता है, ये सॉलिड होते हैं, ठीक है, इनका मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट बहुत हाई होता है, ठीक है। और क्या होता है भाई, ए, साथ ही साथ melting point boiling point high होता है, प्लस क्या है, हम्म, क्या नाम है ये, वाटर में जल्दी से, अ, वाटर में जल्दी से डिसॉल्व नहीं होते हैं, अ, ठीक है। और क्या है, और क्या भाई इसका, क्रिस्टल, क्रिस्टलाइन फॉर्म में होते हैं, ठीक है। और बस होगी चार प्रॉपर्टी लिख दी, ठीक। अगला, हम्म, क्वेश्चन नंबर चार, ठीक है, कह रहा था position of three element A B C, A B C तीन एलिमेंट है, ठीक है। तो कह रहा है बताओ क्या है। अच्छा ये देखो, ये क्वेश्चन है, कह रहा है आपको क्वेश्चन दे रखा है ग्रुप सोलह और ग्रुप सत्रह ये दे रखा है, और आपको पोजीशन दे रखी है एक दो तीन, ये बी दे रखा है, फिर ये डैश ए, फिर ये डैश ये सी, ठीक है, ये डैश ये सी, चार एलिमेंट इस तरीके से। अब इसमें एक एक करके आपसे पूछा है, इसमें एक एक करके आपसे पूछा है क्या कि भाई सबसे पहले पहला question, A is a metal और नॉन मेटल। अरे भाई जब ग्रुप नंबर सत्रह में है वो ए, तो भाई नॉन मेटल होगा, A is a non metal. भाई ग्रुप नंबर सत्रह में तो नॉन मेटल ही होते हैं, ठीक है। ए एक अधातु है। सेकंड, सेकंड क्या है, whether C is more reactive और लेस रिएक्टिव देन ए। भाई सी जो है वो ए से मोर रिएक्टिव है लेस रिएक्टिव? भाई टॉप टू बॉटम रिएक्टिविटी बढ़ती है, तो इसका मतलब सी जो है वो ज्यादा नीचे है, बॉटम में है, तो मतलब C is more reactive, more reactive than A.
सी ए से अधिक अभिक्रियाशील है, अभिक्रियाशील है। ठीक है, आगे अगला है C will be larger और स्मॉलर इन साइज बी। हाँ भाई, सी का साइज बी से छोटा होगा या बड़ा? अरे भाई 16 जो है वो लेफ्ट में, 17 जो है वो राइट में, तो लेफ्ट टू राइट साइज क्या होता है? डिक्रीज। तो इसका मतलब C is smaller than B, smaller than B, C B से छोटा, आकार, सी बी से आकार में छोटा है, आकार में छोटा है। ठीक है, फोर्थ पॉइंट। अगला है which type of ion, cation, anion, A. भाई ए क्या है? नॉन मेटल, और नॉन मेटल हमेशा इलेक्ट्रॉन लेते हैं, और इलेक्ट्रॉन लेने वाला अनायन होता है, देने वाला कटायन होता है। तो A has anion, A has anion, A, A के पास ऋणात्मक आवेश है, ऋणात्मक आवेश है। ठीक है जी, नोट करो, नोट करो इसे, आधे ज्यादा से अभी खत्म करा दूँगा इसे। ठीक है, चलो। अच्छा, कह रहा two shells both of which are completely filled. हाँ भाई देखो, एलिमेंट की पहचान करनी है और आपको कंडीशन दी हुई है और उसी के हिसाब से करना है। शायद मैंने करवा दिया यार ये, नहीं, नहीं करवाया, सॉरी नहीं करवाया। तो एलिमेंट की पहचान करनी है, करो। हाँ जी, एलिमेंट की पहचान करो। पहला कह रहा है टू सेल होने चाहिए, दो सेल होने चाहिए, both of which are completely filled with electron. दो सेल होने चाहिए, दो यानी दो कक्षाएँ होनी चाहिए और दोनों की दोनों भरी हुई होनी चाहिए। लो जी, दो कक्षाएँ होनी चाहिए, दोनों की दोनों भरी हुई होनी चाहिए, मतलब इसमें दो इसमें आठ, तो टोटल हो गया दस। इसका मतलब क्या हो गया, नियॉन। ठीक है, बी कह रहा है दो आठ दो किसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है, विन्यास किसका होता है, तो मैग्नीशियम का होता है। सी कह रहा है भाई टोटल तीन सेल हैं, तीन कक्षाएँ हैं और वैलेंस इलेक्ट्रॉन मतलब वैलेंस सेल आखिरी में चार है, तो भाई जरूर दूसरे में आठ इसमें दो होंगे, तो टोटल चौदह हो गए, तो किसका आ गया, सिलिकॉन। डी, डी में क्या है, कह रहा है दो सेल हैं, दो सेल हैं, ठीक है, और दूसरे वाले में पहले वाले का डबल है, तो दो यानी कि पहले में दो होता है तो अगले में कितना होगा, चार, यानी छह आ गया, तो किसका होगा, कार्बन का। ई अब की बार फिर से कह रहा दो सेल है, ठीक है, लेकिन इस बार आखिरी वाले में तीन है, इसमें दो है, तो इसमें मतलब कितना हुआ, पाँच, और पाँच किसका होता है, बोरोन का। ठीक है, ये है आंसर। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन नंबर छह, two element X and Y have atomic number twelve and sixteen. भाई एक एलिमेंट है एक्स जिसका नंबर बारह है, एक एलिमेंट वाई जिसका नंबर सोलह है। कह रहा राइट द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, लो जी इसका एक्स का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा दो आठ दो, जबकि वाई का कॉन्फ़िगरेशन होगा दो आठ छह। ठीक है, कह रहा to which period the modern periodic table, hmm, तो कह रहा बताओ ये किस पीरियड से है, both are, both are from, हाँ भाई किससे, थर्ड पीरियड। ठीक है भाई, दोनों तीसरे आवर्त से हैं, तीसरे आवर्त से हैं। कैसे पता चला, क्योंकि तीन बार खुला ये है ना। हाँ, इनके बीच में कैसा बॉन्ड बनेगा, अरे भाई ये मेटल, ये नॉन मेटल, तो आयनिक बॉन्ड बनेगा, है ना। They form, they form ionic, ionic bond, they form ionic bond, यह आयनिक आबंध बनाएँगे, आयनिक आबंध बनाएँगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सात, सात नहीं, आठ आपको करना है, नौ भी आपको करना है, दस भी आपको करना है, ग्यारहवां करवा रहा हूं मैं, अभी करने के लिए दे रहा हूं, अगर नहीं होगा तो अगली क्लास में बता दूंगा, टेंशन मत लो। या चलो दसवां मैं करा देता हूँ, खामा खामा आपको कंफ्यूजन होगी फिर। देखो कह रहा है एटम ऑफ सेवन एलिमेंट, भाई सात एलिमेंट है, A B C D E F G, A B C D E F G, बिल्कुल सेम भाई पहले वाले की तरह है, ठीक है। कह रहा है different number of electronic cell, सबके different number of electronic cell है, मतलब पीरियड के हिसाब से दिया गया, इसमें एक होगा, इसमें दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, सात सेल तक होंगे, ठीक है। अब कह रहा है, कह रहा था element A and C combine with chlorine to form acid and common salt. अगर ए को और सी को मिलाया जाए किससे, क्लोरीन से, तो एक एसिड बनाता है और एक आ, क्या बनाता है भाई, एक सॉल्ट बना देता है, कॉमन सॉल्ट। ये एसिड यानी ये जरूर हाइड्रोजन होगा, तो यानी अपने हिंट के लिए बना लेते हैं, ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन के नीचे लिथियम है, ये सोडियम होगा, ये पोटेशियम होगा, ये रूबीनियम होगा, ये सीजियम होगा, ये एफआर होगा, जरूर यही होगा। ये हम अपने सुविधा के लिए बना रहे हैं, ठीक है। आगे कह रहा है A is a liquid, the oxide of element A, यानी ए का जो ऑक्साइड है वो लिक्विड है रूम टेम्परेचर पे। सही बात है भाई, कौन है ये, कौन है भाई, ये वाटर बन जाएगा, सही बात है। अब न्यूट्रल सब्सटेंस है तो इसका मतलब पक्का वाटर है। कह रहा है कि जो बाकी के छह एलिमेंट है वो बेसिक नेचर के, इसका मतलब सारे मेटल हैं। तो चलो भाई कंडीशन बताते हैं। तो कह रहा है what could the element A, ठीक है, तो भाई एलिमेंट ए क्या हो सकता है, A is hydrogen, A is hydrogen, A hydrogen है, ठीक है। दूसरा, will element A to G, A से लेके जी तक बिलोंग द सेम पीरियड और सेम ग्रुप, भाई सेम पीरियड है या सेम ग्रुप है, तो भाई सेम ग्रुप है, ठीक है, first group, same group, first group, ठीक है, समान समूह, क्या भाई, फर्स्ट समूह, ठीक है। थर्ड, अगला क्या पूछा है, write the formula of the compound found by the reaction of A with oxygen. A के साथ जो ऑक्सीजन, हाँ भाई ए, तो इसका बताइए हाइड्रोजन की जगह प्लस वन, ऑक्सीजन का माइनस टू, दो इसके इसके, तो क्या बन जाएगा ए टू ओ। अब तुम कहोगे ए क्यों लगा, तो क्योंकि हमें हाइड्रोजन कहीं लेने के लिए बोला नहीं है, इसलिए उसने बोला ए से दिखाओ। So the information of the compound by combination of element C with, हाँ तो भाई सी, सी के साथ क्लोरीन का, तो सी, सी भाई सोडियम है तो सोडियम का प्लस वन, क्लोरीन का माइनस वन, एक इसके नीचे एक इसके नीचे, बन जाएगा सी सी एल, ठीक है, फाइव।
कह रहा what would be the ratio of number of combining atom of the compound found by the combination with element A with carbon. हाँ भाई, हाँ भाई, जब इसका एलिमेंट ए का कार्बन के साथ रेशो बनाते हैं तो आपको पता है ना, मैंने आपको बताया था एल्केन एल्कीन एल्काइन, चाहे कोई सा भी टर्म हो, C H two C H two का अंतर होता है। तो मतलब जो इनका, अ, इसका एलिमेंट ए का कार्बन के साथ, कार्बन के साथ जो रेशो रहेगा वो वन रेशो टू रहेगा। क्या रहेगा? वन रे-, नहीं, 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 सॉरी, सॉरी, टू रेशो वन, एक कार्बन और दो हाइड्रोजन, ठीक है। छठा अगला, which one of the given element is likely to the smallest radius. सबसे छोटा किसका रेडियस होगा? ए का। ए हैज स्मॉलेस्ट रेडियस, ठीक है भाई, सबसे छोटा इसी का होगा क्योंकि टॉप टू बॉटम साइज बढ़ता है, ठीक है। ए की त्रिज्या सबसे छोटी होगी, ए की त्रिज्या सबसे छोटी होगी, ठीक है बच्चों। अब आता है क्वेश्चन नंबर दस, ग्यारह, ग्यारह आपको खुद करने के लिए दे रहा हूं भाई मैं, ठीक है। ग्यारह भी खुद करने के लिए, बारह, चौदह। अब देखो, अब जैसे क्वेश्चन नंबर सोलह में कह रहा नेम द मेटलॉइड्स, तो मेटलॉइड्स आप बता ही दोगे, ठीक है, ये नोट कर लो। अच्छा, अब आता आइसो इलेक्ट्रॉनिक, आइसो इलेक्ट्रॉनिक, ठीक है, हिंदी में भी आइसो इलेक्ट्रॉनिक कहते हैं, ठीक है। अब कह रहा बताओ इनमें से आइसो इलेक्ट्रॉनिक कौन है, कौन नहीं है। भाई देखो, C A two plus, potassium, magnesium two plus, ठीक है, Sulphur two minus, chlorine minus. अब देखो सबसे पहले कैल्शियम, कैल्शियम का कितना भाई, दो, भाई कैल्शियम का होता है बीस, ठीक है, और इसको अगर तोड़ेंगे तो दो आठ आठ दो, और जब इसने दो दे दिया तो बचेगा प्लस टू, इसका मतलब अब कितना बचा इस पे अठारह, ठीक है। चलो अब पोटेशियम, पोटेशियम का होता है उन्नीस, दो आठ आठ एक, इसने किसी को कुछ नहीं दिया भाई। मैग्नीशियम का होता है टू प्लस, मतलब दो आठ, यानी मैग्नीशियम का होता है दो आठ दो, लेकिन जब इसने दो दे दिया भाई इलेक्ट्रॉन तो टू प्लस आया, तो इसका मतलब दो और आठ दस बचे, दो तो दे दिए ना इसने। अगला सल्फर टू माइनस, हाँ भाई, तो इसका मतलब सल्फर, सल्फर क्या होता है सोलह, सोलह को तोड़ेंगे तो कितना बनेगा, ठीक है, कितना बनेगा दो आठ छह, और जब इसने दो इलेक्ट्रॉन ले लिया तो टू माइनस लग जाएगा, तो अब हो जाएँगे अठारह, ठीक है। अब देखो फिर आता है क्लोरीन, क्लोरीन, क्लोरीन का होता है सत्रह, तोड़ोगे दो आठ सात, जब इसने एक इलेक्ट्रॉन ले लिया तो इसका मतलब कितना हो जाएगा अठारह। तो भाई कौन कौन सा आइसो इलेक्ट्रॉनिक नहीं है, तो भाई देखो सेम किसका है, क्लोरीन का, सल्फर का और किसका है, कैल्शियम का। तो ये तीनों आइसो इलेक्ट्रॉनिक है, क्योंकि इन तीनों ने चाहे इलेक्ट्रॉन लेके चाहे इलेक्ट्रॉन दे के अपने पूरे अठारह अठारह किए, तो कौन नहीं है, पोटेशियम नहीं है और मैग्नीशियम आइसो इलेक्ट्रॉनिक नहीं है, ठीक है जी। चलो करो इसे, ठीक है। चलो तो ये नोट्स हो गए खत्म भाई, ठीक। तो इसी के साथ आपका ये भी खत्म हो गया। अब नेक्स्ट क्लास में, ठीक है, इसके आगे क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। फिलहाल आप ये जो जो क्वेश्चन मैंने दिए हैं वो कर लेना, और जो अगर नहीं समझ में आए तो मुझे बता देना, मैं वो करवा दूँगा, ठीक है। चलो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।